प्यारे बच्चों, आपको त्योहार तो प्रिय लगते ही होंगे। लगते हैं? हाँ बताओ, किसको किसको प्रिय लगते हैं? चलो, क्या बात है, आपको भी, अरे आपको भी, बहुत अच्छे बच्चों। आपके त्योहारों के प्रिय लगने के अलग-अलग कारण होंगे। जैसे किसी को नए कपड़े प्रिय होंगे, तो किसी को
त्योहारों पर विविध पकवानों की खुशबू प्रिय लगती होगी।
यानी आपको स्वादिष्ट व्यंजन मिलते होंगे। तो बच्चों, एक बात बताओ, क्या आप किसी राष्ट्रीय त्योहार का नाम जानते हैं? जानते होंगे। हाँ बताएँ, कौन बताएगा? अरे वाह, बिल्कुल सही।
स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती।
क्या बात है। एक बात बताओ, स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? हाँ बताओ। क्या बात है, बहुत सारे बच्चों को पता है। हर साल मनाया जाता है विद्यालय में, मनाते हैं ना, आयोजन होता है, राष्ट्रीय गीत होता है, बच्चे देशभक्त की कविताएँ सुनाते हैं, सारा का सारा वातावरण देशभक्ति पूर्ण हो जाता है। तो एक बात बताओ, 15 अगस्त 1947 को क्या हुआ था? पता है? कुछ बच्चों को बिल्कुल याद आ रहा होगा। अरे हाँ, आप बता रहे हैं? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हमें आज़ादी मिली थी, यानी हमें ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता मिली थी। हमारा देश गुलामी की जंजीरों से आज़ाद हुआ था, स्वतंत्र हुआ था। आपको पता है देश की स्वतंत्रता के लिए हमारे वीर सपूतों को किन-किन यातनाओं का, किन-किन संघर्षों का सामना करना पड़ा? या आपको लगता है देश बहुत आसानी से आज़ाद हो गया? ऐसा आपको लगता है? बिल्कुल नहीं बच्चों। हमारे वीर सपूतों को जेल की सलाखों में कैद कर दिया गया, उन्हें फांसी दी गई, उन्हें उस समय की नौकरियों में भाग नहीं लेने दिया गया। ठीक है बच्चों, एक कल्पना करते हैं कि आपको एक आलीशान कमरे में जहां सारी सुख सुविधाएं होंगी वहां उम्र भर के लिए रखा जाए। रखा जाए यानी कैद रखा जाए और आपके मनपसंद व्यंजन यानी खाने पीने की चीजें आपको दी जाएं। क्या आप रहना पसंद करेंगे? हाँ, कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि रह लेंगे, लेकिन कितने दिन रह लेंगे? जब आपको पता चले कि उम्र भर के लिए कैद रखा गया है तो रह पाएंगे? बिल्कुल नहीं, नहीं रह पाएंगे। तो क्यों नहीं रह पाएंगे? बताओ। सोचते हैं, कुछ तो कारण होंगे कि आखिर आपके मनपसंद के व्यंजन मिल रहे हैं, फिर भी आप नहीं रह पाएंगे। सारी सुविधाएं हैं, फिर भी आप नहीं रह पाएंगे। कुछ तो कारण होंगे। बिल्कुल, हाँ बताओ बच्चों। अरे वाह, क्योंकि आपकी घूमने फिरने की स्वतंत्रता छिन जाएगी। आप अपनी इच्छा से कहीं भी आ जा नहीं सकेंगे। यही ना आपके मन में आया? बिल्कुल। बच्चों, आपने पंछियों को पिंजरे में कैद देखा होगा।
अगर ध्यान देंगे या दिया होगा तो कटोरे आदि में दाना पानी भी रखा देखा होगा। क्या आपने पिंजरे के अंदर या बाहर टूटे हुए पंख भी देखे हैं? या पंछियों को चोंच निकालकर बाहर निकलने की कोशिश करते हुए देखा है? कभी ना कभी, कहीं ना कहीं अपने आस पड़ोस में, परिवेश में आपने देखा होगा। आखिर वे ऐसा क्यों करते होंगे? उन्हें सारी सुविधाएँ पिंजरे के अंदर दे दी जाती हैं, फिर भी वे निकलने की कोशिश करते नजर आते हैं। आखिर वे ऐसा क्यों करते होंगे? बताओ बच्चों, कुछ तो कारण होंगे। हाँ बिल्कुल। अरे वाह, क्योंकि वे उड़ना चाहते हैं। उन्हें भी सलाखों में रहना पसंद नहीं है। कुछ वैसे ही जैसे आपको आलीशान कमरे में जहाँ सारी सुख सुविधाएँ दे दी गई थी, इसके बावजूद आपने उम्र भर के लिए कैद होना स्वीकार नहीं किया या आपको पसंद नहीं आया, जो केवल कल्पना भर थी। तो बच्चों, हकीकत की दुनिया में, वास्तविक दुनिया में क्या सलाखों में कैद रहना हम पसंद करते हैं? नहीं करते ना? तो इसी तरह से पंछी भी नहीं पसंद करते। बच्चों, आज हम कुछ इसी तरह के भावों पर आधारित कक्षा सातवीं की हिंदी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो की प्रथम कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के को पढ़ेंगे, जिसकी रचयिता हैं कवि शिवमंगल सिंह सुमन जी। तो बच्चों, आइए करते हैं कविता का पाठ। कविता वाचन। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबौरी कनक कटोरी की मैदा से।
स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। ऐसे थे अरमान की उड़ते, नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने।
होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी।
नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। बच्चों, हम कविता गायन करते हैं, कविता को गाने की कोशिश करते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख टूट जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने।
होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी।
नीड़न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो।
प्यारे बच्चों,
हमने कविता का गायन किया। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आपके मन में उल्लास हो रहा होगा कि क्यों ना एक बार फिर से कविता का गायन किया जाए, यानी कविता को गाने का आनंद लिया जाए।
प्यारे बच्चों,
हम एक बार फिर से कविता गाते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख टूट जाएँगे।
हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने।
होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी।
नीड़न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो।
प्यारे बच्चों,
अब तक आपको अनुमान लग गया होगा कि आज की हमारी कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के में पंछी हम मनुष्यों से क्या चाहते हैं, उनकी क्या चाह है, क्या मनुहार है। हम देखते हैं कि जिस तरह से हर प्राणी का आज़ाद रहना उसकी चाहत होती है, हम बंधनों को स्वीकार नहीं करते। इसी तरह से पंछी भी कुछ चाह रखते हैं। वे चाहते हैं कि उन्हें उनकी दुनिया में आबाद, आज़ाद रहने दिया जाए, उन्हें पिंजरे में ना कैद किया जाए। इससे उनकी उन्मुक्तता, उनकी आज़ादी, उनका खुलापन, उनका प्राकृतिक परिवेश सब छूट जाएगा और उनका जो प्राकृतिक स्वभाव है वह बदल जाएगा, कहीं ना कहीं खो जाएगा। तो पंछी यही चाहते हैं कि उन्हें बंधनों में ना रखा जाए, कैद में ना रखा जाए, पिंजरे में ना रखा जाए, चाहे पिंजरे की सलाखें, पिंजरे की तीलियां सोने की ही क्यों ना हो।
यदि ऐसा किया गया, यानी यदि पिंजरे में सोने की सलाखों में उन्हें अनाज, पानी, सुविधाएँ दी गईं तो कहीं ना कहीं वे उन्मुक्तता से, आज़ादी से जी नहीं पाएँगे। इस आज़ादी की चाहत में, उस सोने के पिंजरे में टकरा करके उनके पंख प्रमुदित, पुलकित पंख, प्रसन्नचित पंख, जो उनकी उड़ान में बहुत बड़े कारक हैं, वे क्या होंगे? टूट जाएँगे। तो पंछियों की मनुहार है कि हमें पिंजरे में ना कैद किया जाए।
बच्चों,
आप भी यही चाहते होंगे कि आप उन्मुक्त रहें, आज़ाद रहें। कुछ वैसे आप कल्पना करें कि आपको आपके पसंद के व्यंजन मिलेंगे, लेकिन किसी कक्ष से यानी कमरे से आपको कभी भी बाहर निकलने नहीं दिया जाएगा। तो आप क्या करेंगे? खिड़कियों से झांकेंगे कुछ दिन, फिर आप बहुत ही परेशान हो जाएँगे, क्योंकि आपकी भी प्रकृति किसी बंधन में रहने की नहीं है, कैद में रहने की नहीं है, किसी चार दीवारी में रहने की नहीं है। इसी तरह से पंछी भी चाहते हैं। वे क्या चाहते हैं कि वे प्राकृतिक रूप से बहता जल पीते रहें, उन्हें पीने को मिले, ना कि सोने की कटोरी में उन्हें अनाज मिले, उन्हें पानी मिले। वे तो कड़वी निबौरी खाना चाहते हैं। कड़वी निबौरी नीम की फली खाना पसंद करते हैं, क्योंकि वही उनको अच्छा लगता है। प्राकृतिक रूप से, नैसर्गिक रूप से वही उन्हें सुलभ होता है। लेकिन हकीकत में उनके साथ होता क्या है जब हम उन्हें पिंजरे में कैद कर देते हैं?
बच्चों,
आपने देखा होगा कि धीरे धीरे उड़ने की कला ही गायब हो जाती है। आप उन्हें खोल भी दें, पिंजरे का दरवाज़ा खोल दें, उन्मुक्त कर दें, आज़ाद भी कर दें, तब भी वे निकल के शायद थोड़ा सा चलें, दो चार पग, दो चार कदम, और हो सकता है कि वापस पिंजरे में चले जाएँ या उड़ जाएँ। ये ज़्यादा संभव है कि वे उड़ जाएँगे, लेकिन अगर आप बहुत दिनों तक उन्हें कैद रखेंगे तो उनकी उड़ने की नैसर्गिक कला कहीं ना कहीं खत्म हो जाती है, वे उससे वंचित हो जाते हैं। जब वंचित हो जाते हैं, पिंजरे की दुनिया में ही रह जाते हैं, तो वे क्या सोचते हैं कि सपनों में ही, उनके सपनों में ही पेड़ों की डालियों पर झूलना दिखता है। वास्तव में, हकीकत में पेड़ों की डालियों या पेड़ों की फुनगी सबसे ऊँची डाली का सबसे अंतिम छोर और उस पर झूलना एक सपना हो जाता है। हकीकत में यह कभी चरितार्थ नहीं हो पाता है। पंछियों को यह बिल्कुल रास नहीं आता कि सोने की सलाखों के बंधन में वे अपनी गति, उड़ान, अपना नैसर्गिक स्वभाव भूल जाएँ।
बच्चों,
जिस तरीके से हमारे अरमान होते हैं, हमारी चाह होती है, हमारी इच्छा होती है, आकांक्षा होती है कि हम ऐसा करें, वैसा करें, होती है ना? हाँ, होती होगी। इसी तरह से कुछ इच्छाएँ पंछियों की भी हैं, कुछ अरमान हैं जिसे वे पूरा करना चाहते हैं, लेकिन होता क्या है बच्चों, उनके अरमान थे कि वे इतनी ऊंचाई तक उड़ जाएँ कि नील गगन, नीले आकाश की सीमा को प्राप्त कर लें, को छू लें और लाल किरण सी चोंच खोल करके अनार के दाने, तारे रूपी अनार के दाने भी चुग लें। आप सोचे बच्चों, कितनी ऊंचाई तक जाने की चाह रखते हैं पक्षी। लेकिन हम मनुष्यों ने क्या किया? उन्हें पिंजरे में कैद किया, उनकी आज़ादी का हनन किया।
हमें लगा कि हमने उन्हें सुख सुविधाएँ दे दी, सोने की कटोरी में अनाज दे दिया, सुंदर कटोरी में पानी दे दिया, छाया दे दी, पिंजरा दे दिया, लेकिन सलाखें उनके जीवन का सबसे बड़ा दंश हैं, सबसे बड़ी व्यथा हैं कि वे उनसे बाहर नहीं जा सकते।
बच्चों,
कहीं ना कहीं हमारी यह कविता आज़ादी की ओर भी इंगित करती है, संकेत करती है। आज़ादी के दीवानों को भी जेल की सलाखों में रखा गया। ठीक वैसे ही पंछियों को भी पिंजरे में रखे जाने पर आपत्ति है कि हमने उनका नैसर्गिक स्वभाव कहीं ना कहीं बदल दिया है। वे अपनी उन तमाम कलाओं से, अपनी स्वतंत्रता से वंचित हैं जिनकी उन्हें पीड़ा है। उनकी और क्या अरमान है? वे चाहते हैं कि वे सीमाहीन क्षितिज तक उड़ान भर लें, यानी एक ऐसा काल्पनिक स्थान जहाँ धरती और आकाश का मिलन सा प्रतीत होता है, वहाँ तक वे उड़ान भर लें, अपने इन पंखों से प्रतिस्पर्धा कर लें, पूरा ज़ोर लगा लें। उनकी ये चाह है, और अगर ये ना पूरी हो सके, क्षितिज उन्हें ना सुलभ हो, ना नसीब हो, तो उनकी मृत्यु हो जाए।
बच्चों।
पंछियों का नील गगन के प्रति प्रेम आपने देखा, वे इसके बदले में कितनी बड़ी कीमत देना चाहते हैं, क्योंकि उड़ना उन्हें बहुत पसंद है। उड़ना केवल उड़ना ना होकर के आज़ादी का द्योतक है, स्वतंत्रता का प्रतीक है। आगे उनकी क्या चाह है, क्या अभिलाषा है? वे कहते हैं, चाहे हमें आश्रय ना दो, डालियों का ठिकाना ना दो, सहारा ना दो, चाहे हमारे आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन उनकी मनुहार है, उनकी इच्छा है कि अगर हमें प्राकृतिक रूप से रचनाकार ने पंख दिए हैं तो हमारी उड़ान में बाधा ना डाली जाए, हमारी उड़ान को सीमित ना किया जाए, हमारी उड़ान को बंधनों में बांधा ना जाए, हमें स्वतंत्रता दी जाए कि हम अपनी इच्छा के मुताबिक उड़ान भर सकें, इन पंखों से प्रतिस्पर्धा कर सकें और सीमाहीन क्षितिज तक, अंतहीन क्षितिज तक उड़ान भरकर अपनी चाह, अपने अरमान पूरे कर सकें।
बच्चों,
आप भी यही चाहते होंगे कि आपके अरमान पूरे हों। बिल्कुल ठीक इसी तरह पंछी भी चाहते हैं कि उन्हें पिंजरे में ना कैद किया जाए, पिंजरे के बंधन से उन्मुक्त किया जाए, स्वतंत्र किया जाए। वे बहता जल पिएं, नीम की निबौली खाएं, पेड़ों की डालियों पर झूलने का आनंद लें। ये सब केवल सपना ना रह जाए। इन सबसे वे वंचित किसी भी दशा में, किसी भी कीमत पर नहीं रहना चाहते हैं।
बच्चों,
हमने कविता में एक पंक्ति पढ़ी, हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न गा पाएंगे। तो हमने भी तुकबंदी करनी है, यानी कुछ इसी तरह से पंक्ति बनानी है कविता की, जिसमें कुछ ऐसा ही भाव हो। तो उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ। हम पंछी स्वतंत्र दुनिया के कैद में कैसे रह पाएंगे, माना कि पकवान मिलेगा, बिन उड़ान न रह पाएंगे, प्राण पखेरू उड़ जाएंगे। एक बार फिर से सुनाता हूँ। हम पंछी स्वतंत्र दुनिया के कैद में कैसे रह पाएंगे, माना कि पकवान मिलेगा, बिन उड़ान ना रह पाएंगे, प्राण पखेरू उड़ जाएंगे। तो बच्चों, आपने सुना हमारी कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के, बिल्कुल उसी के भाव जैसी तुकबंदी करने की कोशिश की।
आपने भी इसी तरह तुकबंदी करने की कोशिश करनी है।
ठीक है बच्चों।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं आप सफल होंगे। हमने कविता में देखा, कवि का नाम शिव मंगल सिंह सुमन है। तो बच्चों, आप बता सकते हैं कि सुमन शब्द क्या है? जबकि नाम तो कवि का शिवमंगल सिंह है। कुछ तो है ना? सोचो सोचो, बताओ। चलो, ध्यान देने की बात है कि कवि का नाम शिवमंगल सिंह यानी पुरुष का नाम है, लेकिन नाम के साथ स्त्री लिंग का शब्द सुमन लगा है। है ना बच्चों? शिव मंगल सिंह सुमन। तो सुमन क्या है
बच्चों?
आपने अपनी हिंदी की किताबों में, पुस्तक में देखा होगा। तो बच्चों, यह है उपनाम। क्या है? उपनाम।
बच्चों,
कवियों, लेखकों, साहित्यकारों के उपनाम होते रहे हैं, जैसे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो निराला, अज्ञेय ये उपनाम हैं। ठीक बच्चों, तो आप सबने अपने अपने नाम के साथ साथ एक एक सरल सा उपनाम लगाना है। है ना बच्चों? रुचिकर गतिविधि लगाएंगे, आपको अच्छा लगेगा। नाम के साथ उपनाम लगाना है, उसका अर्थ भी पता करना है, अर्थ भी समझना है, उसका कोई ना कोई अर्थ भी होना चाहिए।
ठीक है बच्चों।
अपने नाम के साथ उपनाम लगाना है।
साथ ही आप अपने परिजनों के नाम के साथ, यानी पिताजी के नाम के साथ, माताजी के नाम के साथ, भाई के नाम के साथ, बहन के नाम के साथ क्या करना है? एक अच्छा सा, सरल सा उपनाम लगाना है। उपनाम का अर्थ, अभिप्राय भी समझना है।
ठीक है बच्चों।
है ना अच्छी गतिविधि? बिल्कुल, करेंगे हम सारे। कविता पाठ या कविता गायन के दौरान हमने एक पंक्ति पढ़ी थी, इन पंखों की होड़ा होड़ी। हमने होड़ा होड़ी जैसे पाँच और शब्द बनाने हैं। उदाहरण के लिए आपको बताता हूँ, जैसे थोड़ा थोड़ी। हमारी कविता में था होड़ा होड़ी। आपने पाँच और शब्द बनाने हैं। एक उदाहरण के लिए मैंने बता दिया है। इसके अलावा पाँच शब्द आपने बनाने हैं। अब हम रिक्त स्थान की पूर्ति, यानी खाली जगह में उचित सटीक शब्द का भरना गतिविधि करेंगे। ठीक है बच्चों, रिक्त स्थान की पूर्ति यानी खाली जगह में सही शब्द, सटीक शब्द को भरना, जिससे वाक्य सार्थक बने। सबसे पहला वाक्य है, पंछी गगन में उड़ना चाहते हैं। बताओ बच्चों, कुछ खाली सा लग रहा है ना? वाक्य पूरा नहीं है, ऐसा लग रहा होगा। पंछी गगन में उड़ना चाहते हैं। बिल्कुल, उन्मुक्त। क्या शब्द आया सटीक? पंछी उन्मुक्त गगन में उड़ना चाहते हैं, यानी खुले आकाश में। दूसरा शब्द है पुलकित पंख तीलियों से टकराकर टूट जाएँगे।
कविता के लिहाज से आप देखें, क्या कोई सटीक शब्द आपको सूझ रहा, ध्यान आ रहा है? शाबाश, बिल्कुल। कनक तीलियों, क्या आया? पुलकित पंख कनक तीलियों से टकराकर टूट जाएँगे। आगे देखते हैं। तीसरा, पंछी पीना चाहते हैं। ध्यान आया? कविता की शुरुआत में ही था। बहता जल, बिल्कुल सही। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे। बिल्कुल सही। चौथा देखते हैं। पक्षियों को खाने में पसंद है। खाने में, पक्षियों को खाने में पसंद है। कटुक निबोरी, बिल्कुल सही। कहीं भली है कटुक निबोरी। तो हमारा वाक्य बना, पक्षियों को खाने में कटुक निबोरी पसंद है। अगला प्रश्न, पांचवा, पक्षी लाल किरण सी चोंच से चुगना चाहते हैं। बिल्कुल ध्यान करो बच्चों, पंक्ति थी, हाँ हाँ, तारक अनार के दाने। तो हमारा वाक्य बना, पक्षी लाल किरण सी चोंच से तारक अनार के दाने चुगना चाहते हैं, यानी तारों रूपी अनार के दाने। छठा प्रश्न है, पक्षी पाना चाहते हैं, जिसके लिए वे बेताब हैं, कुछ भी कुर्बानी देने को तैयार हैं। ध्यान आया? बिल्कुल, सीमाहीन क्षितिज। पक्षी सीमाहीन क्षितिज पाना चाहते हैं। सातवां प्रश्न, इस कविता के कवि का नाम है। बिल्कुल, अभी हमने चर्चा की थी, बिल्कुल सही, शिव मंगल सिंह सुमन। कविता के कवि का नाम है शिव मंगल सिंह सुमन। आठवां प्रश्न है, या तो पक्षी क्षितिज तक अपनी इच्छा से उड़ान भर लेते या उनकी हो जाती। ध्यान आया बच्चों? बिल्कुल, मौत हो जाती। वाक्य है, या तो पक्षी क्षितिज तक अपनी इच्छा से उड़ान भर लेते या उनकी मौत हो जाती। बहुत अच्छे बच्चों। बच्चों, हमने कविता के अनुसार मिलान करना है। देखते हैं आपने कविता का आनंद कितना लिया, कितना समझा। कुछ शब्द हैं, उन्हें आपस में जिनके साथ जिनकी उचित संगति बने मिलान करना है। शब्द हैं स्वर्ण, आकुल, सीमाहीन, पंख, निबौरी, कनक, फुनगी, अनार, उड़ान, पुलकित, श्रृंखला, क्षितिज, तारक, तरु, कटोरी, कटुक। बच्चों, ये सारे शब्द तो कविता में ही आए थे ना? आए थे? चलिए हम मिलान करते हैं। पहला शब्द है स्वर्ण। देखिए किसके साथ ये मिलता है? बिल्कुल सही, श्रृंखला। दूसरा शब्द है आकुल। आकुल किसके साथ सटीक बैठ रहा? उड़ान। बिल्कुल सही। तीसरा शब्द सीमाहीन। किसके साथ इसकी संगति बैठ रही? क्षितिज के साथ। चौथा शब्द है पंख। पंख किसके साथ सटीक अर्थ दे रहा कविता के लिहाज से? पुलकित। पुलकित पंख टूट जाएंगे। ठीक है बच्चों, चार शब्दों का मिलान हमने किया है। बाकी चार शब्दों का मिलान आप स्वयं करेंगे, जो हैं निबौरी, कनक, फुनगी, अनार।
ठीक है बच्चों।
जिनके साथ के शब्द हैं तारक, तरु, कटोरी, कटुक।
बच्चों,
मान लीजिए आपके पड़ोस में किसी ने कोई पंछी पाला है। आपने देखा होगा कुछ लोग तोते पालते हैं, कुछ और पंछियों को पालते हैं। वे उन्हें पिंजरे में कैद रखते हैं। आप उसे आज़ाद कराने के लिए क्या-क्या तर्क देंगे कि वे उसे उन्हें आज़ाद कर दें?
ठीक है बच्चों।
एक और प्रश्न, क्या आप खेल खेल में ही चिड़ी उड़ तोता उड़ देखना चाहते हैं या वास्तव में भी उन्हें खुला आकाश देना चाहते हैं? इस पर अपने विचार व्यक्त करें। हम एक बार फिर से कविता गाते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख टूट जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने।
होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी।
नीड़न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो।
प्यारे बच्चों।
आज हमने अपनी प्रथम कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के का पाठ किया। कविता का केंद्रीय भाव जाना, कविता के मूल बिंदु जाने, जिनसे संबंधित हमने कुछ गतिविधियाँ की। उम्मीद है आपको रास आई होंगी, रुचिकर लगी होंगी। धन्यवाद।